तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एमपी Assistant Professor जो एग्जाम है Political Science का जो सिलेबस है उसमें चर्च राज्य सम्बन्ध के बारे में दिया गया है और दो तलवारों के सिद्धांत के बारे में बताया गया है। तो बेसिकली जो चर्च राज्य सम्बन्ध है, अगर हम लोग मध्यकालीन टाइम में देखें, क्योंकि चर्च वगैरह का जो एग्जिस्टेंस है यहीं से हमको देखने को मिलता है। तो मध्यकालीन जो थिंकर है उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण थिंकर है, जो कि एक मध्यकालीन जो थिंकिंग है उससे डाइवर्जेंस होकर आता है, मैकियावेली है। तो मैकियावेली को जो हम एज ए थिंकर पढ़ते हैं तो उसमें हमने देखता है, हमने देखा है कि वो चर्च को बहुत ही, है ना, जो सारा दोष है वो चर्च के ऊपर मढ़ता है, क्योंकि चर्च ने ही जो राजनीति फैलाई है और पूरी तरह से हर चीज़ को अपने अधीन कर लिया है। इवन जो स्टेट है, राज्य है, वो भी चर्च के अधीन आ गया है। तो इसके कारण बहुत सारी अव्यवस्थाएं फैल गई हैं और चर्च को एक वो ब्लेम करता है कि जो इटली का पतन हुआ है चर्च के कारण ही हुआ है। तो मध्यकालीन समय में जो महत्वपूर्ण थिंकर हुए हैं सिसरो, पोलिबियस और थॉमस एक्विनास, बेसिकली जो मध्यकालीन थिंकिंग है उसमें चर्च का बोलबाला था और चर्च और राज्य के जो संबंध थे उसमें दोनों का महत्वपूर्ण स्थान था। तो इन द सेंस कि जैसे चर्च हुआ करती थी, तो चर्च हुआ करती थी वो आध्यात्मिक क्षेत्र में सर्वोपरि हुआ करती थी। चर्च आध्यात्मिक क्षेत्र में सर्वोपरि हुआ करती थी और जो राजा होता था या राज्य जो हुआ करता था वो प्रशासनिक क्षेत्र में या स्टेट क्राफ्ट के मैटर में सर्वोपरि हुआ करता था। लेकिन बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे देखने को मिलते हैं, बहुत सारी घटनाएं ऐसे देखने को मिलती हैं जहां पर चर्च, इवन जो राज्य है वो चर्च से गाइडेड होता है, चर्च से गाइडेड होता है। और हमने देखा है कि आगे चल के जो मध्यकालीन की जो मध्यकालीन युगीन जो थिंकिंग है उसमें राज्य का महत्व घटने लगता है और चर्च का महत्व ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसका चर्च, जिसकी चर्चा मैकियावेली ने करी है। अब दो हमने आगे चल के इसमें देखेंगे हम लोग कि दो तलवारों का सिद्धांत ये क्या है। तो दो तलवारों का सिद्धांत कुछ नहीं है, इसमें ये है कि एक तलवार, जैसे क्या कहा जाता है कि जो तलवार होती है किसके हाथ में होती है, स्वाड किसका प्रतीक है। जब हम लोगों ने हॉब्स को पढ़ा तो हमने देखा है कि जो लेवियाथन है उसके एक हाथ पर तलवार थी। तलवार किसका प्रतीक है? शक्ति का प्रतीक है। और शक्ति किसके पास होती है? राजा के पास होती है। अब टू स्वार्ड्स आ गई, दो तलवारें आ गई, दो तलवारें आ गई इन द सेंस की अब संप्रभुता के दो केंद्र हो गए, एक तो चर्च हो गई, दूसरी राजा हो गया। तो ये है एक प्रकार से दो तलवारों का सिद्धांत। इसमें हम आगे चल के देखेंगे कि इसका फर्स्ट प्रतिपादन किसने किया और आगे चल के। तो बेसिकली जो ये सिद्धांत है, चर्च की महत्ता का सिद्धांत है या चर्च राज्य संबंध है, इसमें जो दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत है राज्य का, वो भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्योंकि राज्य की उत्पत्ति दैवी है ना, रा, राजा में दैवी गुण पाए जाते हैं और राज्य की जो उत्पत्ति है वो दैवी उत्पत्ति है, इसलिए चर्च का भी महत्व बढ़ जाता है। और दोनों ने मध्यकालीन जो पूरा इतिहास रहा है वहां पर दोनों ने वर्चस्व बना के रखा, धार्मिक मैटर्स में या जो परलोक है, परलौकिक जो मैटर थे वहाँ पर चर्च की महत्ता थी और अहलौकिक जो विषय थे उसमें राज्य की महत्ता थी। और इवन चर्च अपने चरम में आते आते चर्च ने सबको ओवर पावर कर लिया था, इवन राज्य भी चर्च के अधीन आ गया था, जैसा कि हमने मैकियावेली के थिंकिंग में पढ़ा भी था। तो देख लेते हैं मध्यकालीन विचारधारा की क्या भूमिका रही है। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत में विभिन्न चिंतन प्रणालियों की ओर से निर्देश दिया जाता है, जिसका विकास प्राचीन युग में छठवीं शताब्दी से पांचवीं शताब्दी में रोमन साम्राज्य के पतन तक हुआ। राजनीतिक दर्शन के इतिहास को देखने से ज्ञात होता है कि उसमें राजनीतिक सिद्धांत अपने प्रतिपादक के व्यक्तित्व एवं दृष्टिकोण से प्रभावित रहे। प्लेटो से लेकर कांट, एक्विनास या एक्विना एवं हीगल तक राजनीतिक सिद्धांतों को सदैव एथिक्स और फिलॉसफी के अंश के रूप में प्रतिपादित किया गया है। हमने देखा था कि शुरू में ग्रीक पॉलिटिकल थिंकिंग थी, वहाँ पर जो फर्स्ट जो अरिस्टोटल जो फर्स्ट पॉलिटिकल थिंकर था, उसने इवन जो Political Science है उसको एक इंडिपेंडेंट अस्तित्व दिया, इन द सेंस कि इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस Political Science को फिलॉसफी से अलग करने का काम अरिस्टोटल ने ही किया था। तो पहले क्या हुआ करता था कि फिलॉसफी के एज ए ब्रांच पॉलिटिक्स को पढ़ा जाता था। उस समय के राजनीतिक विचारक अपने आपको किसी न किसी रूप में तत्कालीन राजनीतिक समस्याओं का स्थायी एवं शाश्वत समाधान प्रस्तुत करने के लिए प्रतिबद्ध मानते थे। उन्होंने समाज और सामाजिक उन्होंने मानव जीवन और समाज के लक्ष्यों और मूल्यों को मूल्यों की ओर अपना ध्यान लगाया, चाहे वह यूनानी विचारक की तरह नैतिक जीवन की उपलब्धि का विचार हो। हमने देखा है कि जो ग्रीक पॉलिटिकल थिंकिंग है उसमें एथिक्स की बात की जाती है, है ना, चाहे प्लेटो हो चाहे अरिस्टोटल हो, अथवा मध्य युगीन क्रिश्चियन संत राजनीतिज्ञों का ईश्वरीय राजा या ईश्वरीय राज्य स्थापित करने का या आदर्शवादियों द्वारा प्रतिपादित विवेक रीजन के साक्षात्कार का, सभी ने कहीं ना कहीं एक क्या होना चाहिए पर फोकस किया, आइडियलिज्म पर फोकस किया और फिलोसॉफिकल बातें की। उनकी विचारधाराओं को रॉबर्ट ए डहल ने परा परानुभवी परानुभववादी कहा, यानी ट्रांस एम्पिरिसिस्ट बोला इनको, या इंद्रियों से परे माना, क्योंकि उनका आधार एक अलौकिक भावात्मक विश्व दृष्टि है। उनके विचार व्यक्तित्व उनके विचार व्यक्तिगत दृष्टिकोण, चिंतन, कल्पना अथवा आध्यात्मिक सिद्धांतों से तृप्त थे। शाश्वत एवं उच्च स्तरीय तत्वों से संबद्ध होने के कारण उनकी चिंतन प्रणाली तार्किक एवं डिडक्टिव थी, यानी वो पहले किसी चीज को सोच लेते थे और फिर कोई सिद्धांत प्रतिपादित कर दिया, अब उसके पक्ष में तथ्य दिया करते थे। ये बात है, वो पहले से ही ये सोच लिया करते थे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, अब हमको इसको सिद्ध करना है कि कैसे होता है, है ना। तो वो आकाश में बैठकर पृथ्वी की ओर देखा करते थे। अब जो मिडिवल यूरोपियन थॉट है उसको देख लेते हैं। तो यूनानी चिंतन में अरस्तु, प्लेटो, सुकरात को हमने पढ़ा था। इसके बाद रोमन चिंतन आया जिसमें हम लोगों ने पोलेबिया, सिसरो, सेनेका को पढ़ा। तत्पश्चात मध्ययुगीन चिंतन आया। 500 से लेकर 1500 का एक हज़ार साल का जो काल है इसे मध्य युग का काल कहा जाता है। यूरोप के संदर्भ में यह समयावधि अंधकार या डार्क एज के रूप में जानी जाती है, क्योंकि इस अवधि में विवेक, तर्क, विज्ञान व राजनीति पर ईसाई धार्मिक रूढ़ियाँ, परंपरावाद व अंधविश्वास हावी हुआ। प्रोफेसर डनिंग ने इस काल को अपोलिटिकल या अनपॉलिटिकल कहा है, अराजनीतिक कहा है। इस काल में ज्ञान व विज्ञान का विज्ञान पर अंध आस्था एवं विश्वास हावी था। वही बात है, चर्च पूरी तरह से चीजों पर हावी थी और कोई इंडिपेंडेंट थिंकिंग लोगों की नहीं थी। और इवन अगर कोई इंडिपेंडेंट थिंकिंग रखता था तो उसका क्या हर्ष होता था आपको पता है। गैलीलियो जैसे लोगों का क्या हर्ष हुआ आपको पता है। तो इंडिपेंडेंट थिंकिंग, नवीन विचारों का नितांत अभाव था, क्योंकि पनपने ही नहीं दिया जाता था। अब पृथ्वी एक प्रकार से फ्लैट है तो फ्लैट है, मतलब अगर चर्च ने बोल दिया तो बोल दिया, उससे उसके आगे कोई बोल नहीं सकता था। धर्म व धार्मिक शिक्षा का बोलबाला था। राजनीतिक राजनीतिक क्षेत्र में सामंतवाद पर आधारित राजतंत्रात्मक व्यवस्थाएं थी। संप्रभुता के क्षेत्र में दो तलवारों का सिद्धांत प्रचलित था। एक चर्च राजा के पास, एक तलवार राजा के पास हुआ करती थी। धार्मिक मामलों में राजा संप्रभु हुआ करता था और जो स्टेट क्राफ्ट के मैटर थे उसमें राजा महत्वपूर्ण हुआ करता था। Roman Catholic Roman Catholic pope धर्म सत्ता के साथ साथ राज सत्ता में भी हस्तक्षेप करता था। तो इवन इतना ज्यादा चर्च का प्रभाव हो गया था कि राजाओं पर भी हस्तक्षेप, सीधे सीधे राज्य पर हस्तक्षेप चर्च का होने लगा था, जिसका विरोध मैकियावेली ने कहा और कहा स्टेट को और चर्च को अब अलग ही करो, अब हटाओ नहीं, अब, अब, अब कोई समझौता नहीं होगा। ये बात। मध्ययुग के प्रमुख जो राजनीतिक चिंतन है और उनकी कृतियां हैं, तो ये महत्वपूर्ण थिंकर हैं कुछ, इनकी आप कृतियां जरूर याद रखिएगा, हो सकता है पूछ ले। सेंट अगस्टाइन है, सिडस्टी ऑफ गॉड इनकी पुस्तक है। जॉन ऑफ सेलिसबरी, ये इनकी जो पुस्तक है पोलिक्रेटियोस, पोलिक्रेटिकोस, पोलिक्रेटिकोस थॉमस एक्विनास की है। सुम्मा थियोलॉजिका दांते दांते एलिगेरी की है divine comedy. Marsilio of Padua, Marsilio of Padua की पुस्तक है डिफेंसर पेसिस और विलियम ऑफ ऑकम, ये कुछ महत्वपूर्ण मध्ययुगीन चिंतक थे, तो इनकी रचनाओं भी याद रखिएगा, हो सकता है पूछ ले। अब इसको देखते हैं चर्च राज संबंध को और अच्छे से। तो स्पेनिश राज्य में कैथोलिक एवं राजनीतिक भावनाएं इस सीमा तक परस्पर संबद्ध हो गईं कि उन्हें पृथक करना कठिन था। राजतंत्र ने अपने प्रजाजनों की प्राचीन कट्टरता का सहारा लिया एवं स्वयं को धर्म के उद्देश्य के लिए एकरूप कर दिया। धार्मिक कट्टरता के प्रति इस राजवंश के उत्साह ने ही इसे अत्यधिक राष्ट्रीय बना दिया। कट्टर लोगों से घिरे इस राज्य की असहिष्णुता ही, इस राज्य की असहिष्णुता ही इसकी सफलता का रहस्य बन गई। चौदह सौ अस्सी के उपरांत धर्माधिकरण अथवा धर्म परिवर्तन करने वाले यहूदियों के ऊपर निगरानी रखना एक धार्मिक कृत्य के साथ साथ एक राजकीय संस्था भी बन गया, क्योंकि इस अधिकारी की नियुक्ति, जिसे महाधर्माधिकारी कहा जाता था, राजा द्वारा की जाती थी या राज्य द्वारा की जाती थी। उसके द्वारा घोषित निर्णयों के ऊपर रोम को अपील या रोम में अपील नहीं की जा सकती थी। इस संदर्भ में फर्डिनेंड व इजाबेला के नाम के साथ ही एक और नाम जुड़ा है, टर्क्यूमेडा टर्क्यूमेडा ये तीनों ही धर्म विरोधियों से अत्यधिक घृणा करते थे। सम्राट उन व्यक्तियों की संपत्ति जब्त कर लेता था जो इस अभियान की अवधि में मारे जाते थे अथवा इस धन का प्रयोग वह नए उद्यमों में करता था जो स्वयं राजतंत्र के साथ साथ चर्च के लिए भी लाभदायक हो। मतलब कुल मिला के साठ गांठ थी कहीं ना कहीं। जैसे हमने देखा है प्राचीन समय में जो पुरोहित हुआ करते थे, राजा की मदद करते थे और राजा पुरोहितों को, है ना गुरु का दर्जा दिया करते थे और दोनों की आपस में सत्ता में भागीदारी हुआ करती थी। यही बात वहां भी थी। मूरों के विरोध मूरों के विरुद्ध धार्मिक युद्ध एक बार फिर प्रारंभ हुआ, साथ ही यहूदियों के विरुद्ध भी, क्योंकि मुसलमानों के साथ साथ वे भी तो ईसा मसीह के दुश्मन थे। कुल मिला के धर्म का बोलबाला था, क्रूसेड हुआ करता था, जैसे धर्म युद्ध कहा जाता था। चौदह सौ बानवे में ग्रेनेडा के मुस्लिम राज्य पर विजय प्राप्त कर ली गई। उसी वर्ष यहूदियों को निकाला जाने लगा। इन विजयों एवं निर्वासन से राजकोष को प्रचुर धन एवं राजनीतिक तथा धार्मिक विस्तार के लिए साधन भी प्राप्त हुए। एक और कोलंबस एक नई दुनिया की खोज के लिए चल पड़ा, जिसे जीतने के साथ साथ ईसाई धर्म में दीक्षित किया जाना था ना। तो एक और कोलंबस नई दुनिया की खोज में निकल पड़ा, जिसे जीतने के साथ साथ ईसाई धर्म यानी उनको ईसाईकृत करना था। दूसरी ओर मोरक्को के तट पर अल्जीरिया एवं ट्यूनिस ट्यूनिस आदि के विरुद्ध स्पेनिश सेनाओं के अभियान प्रारंभ हुए, जो यह घोषणा करते हुए प्रतीत होते थे कि स्पेन की समस्त शक्ति इस्लाम के विरुद्ध की जा रही है, या इस्लाम जो स्पेन की समस्त शक्ति है वो इस्लाम के विरुद्ध है। चौदहवीं और पंद्रहवीं सदी में तुर्की के बढ़ते प्रभाव से आक्रांत ईसाई जगत में जहां पूर्व में मुसलमानों का प्रभाव बढ़ता जा रहा था और साम्राज्य की राजधानी बीना तक खतरा पनपा आ रहा था, वहां पश्चिम में स्पेन के सैनिकों ने स्पेन के सैनिकों ने मुसलमानों के सदियों पुराने प्रभाव का अंत कर दिया और ईसाई धर्म का प्रभाव की पुनः स्थापना कर दी। कोई भी अन्य वस्तु स्पेनिश राजतंत्र के लिए इससे बढ़कर गौरव एवं उन्नति नहीं ला सकती थी। पोप अलेक्जेंडर छठे ने फर्डिनेंड व इजाबेला को कैथोलिक राजाओं की उपाधि दी। मध्यकालीन कैथोलिक चर्च की मुख्य विशेषताएं। कैथोलिक चर्च ने अनिवार्य सदस्यता को लागू किया और इसे सार्वभौमिक ईसाई समाज की संज्ञा दी। यह चर्च और राज्य दोनों का समन्वय था, यह चर्च और राज्य का दोनों का समन्वय था, जिस पर सिद्धांत सैद्धांतिक रूप से पोप और पवित्र रोमन साम्राज्य की दो तलवारें दो तलवारों का शासन था। धार्मिक विश्वासों की विविधता में धार्मिक सहिष्णुता का प्रश्न ही पैदा नहीं होता था। तो धार्मिक विश्वासों की विविधता में धार्मिक सहिष्णुता का प्रश्न ही पैदा नहीं होता था। अगर आप धर्म के विरुद्ध जाएंगे तो आपके साथ बहुत बुरा हर्ष होगा। इस समुदाय दूसरा इस समुदाय के भीतर पादरियों, जिसके अंतर्राष्ट्रीय संगठन का अध्यक्ष पोप था, कि मध्यस्थ पुरोहितों के रूप में एक खास स्थिति थी। यह माना जाता था कि एक अच्छे ईसाई का जीवन जीने और मोक्ष प्राप्त करने के लिए इन पादरियों की मध्यस्थता परम आवश्यक है। इस प्रकार मोक्ष या पाप मुक्ति, जस्टिफिकेशन, सत्कर्म अर्थात ऐसे बाह्य कर्म जिन्हें पादरी ने पुण्य कर्म घोषित कर दिए हैं, पर निर्भर करता था। कुल मिला के पादरी या जो पुरोहित थे, या पुरोहित तो चलो ठीक है, भारत में हुआ करते थे या जो ये हिंदू धर्म में पुरोहितों का कॉन्सेप्ट है, लेकिन जो पादरी हुआ करते थे या पोप हुआ करते थे, यही बताते थे कि धर्म क्या है, वही ऐसे कर्मों को बताया करते थे कि इनको करने से आप सदगति मिलेगी। तो इनका पूरे जीवन में धार्मिक, आर्थिक, सामाजिक और इवन राज्य राजनीतिक जीवन में भी इनका हस्तक्षेप था। उक्त मोक्ष उन सात धार्मिक अनुष्ठानों सेवन सेक्रामेंट के आयोजन पर निर्भर थी, जिनकी अध्यक्षता केवल पादरी ही कर सकते थे। देख रहे हैं कि पादरियों का कितना महत्व था। इन अनुष्ठानों में सेक्रामेंट ऑफ मास का विशेष स्थान था, जिसमें ईसाई के, जिसमें ईसा के अंतिम भोज का पूरा पुनरायोजन होता था। इस भोज में मुख्य पादरी तत्व परिवर्तन का चमत्कार दिखलाया, दिखलाता था। इसमें रोटी एवं मदिरा को ईसा के पार्थिव शरीर एवं रक्त में बदल दिया जाता था। धर्म का आधार बाइबल थी। बाइबल मूलतः लैटिन भाषा में लिखी थी, जिसे आम आदमी बहुत कम जानते थे, इसलिए पादरी वर्ग चर्च की कई शताब्दियों से निर्मित परंपरा के माध्यम से बाइबल की सही व्याख्या के एकाधिकार का दावा करते थे। तो अब क्योंकि आम जनता जैसे पहले भी क्या होता था, संस्कृत जो संस्कृत थी, संस्कृत भाषा थी, वो आम जन की भाषा नहीं थी, है ना। प्राकृतिक, प्राकृत थी या पाली जो भाषाएं थी, ये आम जन की भाषा थी। अब क्योंकि संस्कृत पर एकाधिकार किसका था, ब्राह्मणों का, तो इन्होंने जो बताया लोगों ने वही समझा, वही ज्ञान हुआ। तो इसी तरह जो लैटिन भाषा में लिखी हुई बाइबल थी, तो इसका ज्ञान आम जनता को नहीं था, तो पादरियों ने अपने हिसाब से उसकी व्याख्या स्टार्ट कर दी और अपने को सर्वश्रेष्ठ दिखाना शुरू कर दिया। विशिष्ट कैथोलिक सभ्यताएं एवं विशिष्ट कैथोलिक संस्थाएं एवं प्रथाएं जैसे संन्यास, पादरियों द्वारा ब्रह्मचर्य जीवन यापन, एक अटूट बंधन के रूप में विवाह संस्कार, पादरियों के सम्मुख पापों की आत्मस्वीकृति, संतों और विशेषतः मरियम की पूजा, तीर्थ यात्रा, चर्च के प्रभावशाली धर्मोत्सव आदि, ये सभी संयुक्त रूप से पादरियों की श्रेष्ठ स्थिति में अभिवृद्धि करते थे और सामान्य या असाधारण ईसाई जनों पर उनके नियंत्रण को बढ़ाने के महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। समाचार पत्रों, रेडियो, टेलीविजन या राजनीतिक दलों के अभाव में ये धर्माचार्य ही मध्यकालीन समाज में जनमत निर्माण के एकमात्र साधन थे और इन्हीं के माध्यम से शासक वर्ग अपना आधिपत्य कायम करता था। तो ये एक प्रकार से स्पोक पर्सन हुआ करते थे किसके, राज्य के। जैसे पुरोहित भारत में जो शासन व्यवस्था थी, चाहे आप है ना प्राचीन काल में देख लीजिए या मध्यकालीन भारत में भी देख लीजिए, जहाँ जहाँ हिंदू लोगों का शासन था, तो ये एक प्रकार से स्पोक पर्सन हुआ करते थे किसके, राज्य के। तो बहुत ज्यादा साठगांठ हुआ करती थी इनकी। और भारत, भारत में भी जो बहुत सारे ग्रंथ हैं, शास्त्र हैं, उसमें कहा जाता था कि राजा इवन धर्म के अधीन है, है ना। तो ऐसी बातें ये भी हैं कि कहीं ना कहीं चर्च की सुप्रीमेसी राजा पर भी थी। हमने देखा है मध्यकालीन भारत में भी जो सल्तनत कालीन या जो मुगल बादशाह है तो वहाँ पर भी अगर, है ना, वहाँ के जो अमीर वर्ग था या कि जो क्लर्जी वर्ग था, अगर वो कोई चीज़ कह देता था तो राजा या सुल्तान उसको उसकी अनदेखी नहीं कर सकता था। अगर अनदेखी करता था तो कहीं ना कहीं उसको उसका खामियाजा भुगतना पड़ता था। चर्च अर्थात पादरियों के पास बड़ी बड़ी जमीनें या भारी भू संपत्ति थी, जिस पर वे कृषक दासों द्वारा खेती कराते थे और कर, जिन्हें धार्मिक कर कहते थे, लगाते थे। उनकी चर्च न्यायालय की एक विशेष व्यवस्था थी, जिस पर रोम का शीर्षस्थ नियंत्रण रहता था। अतः चर्च के विरुद्ध आक्षेप या प्रहार का अर्थ था स्वयं राज्य के और कभी कभी तो समस्त सामाजिक आर्थिक ढांचे के विरुद्ध आक्षेप का या प्रहार करना। नास्तिकता को राजद्रोह के समतुल्य समझा जाता था और वैकल्पिक धार्मिक सिद्धांतों और संगठनों के प्रतिपादन के बड़े गंभीर सामाजिक दुष्परिणाम हो सकते थे। राज्य का स्वरूप या प्रकृति। प्लेटो ने राज्य के स्वरूप या प्रकृति के बारे में कहा है कि राज्य मानव विवेक का प्रगटीकरण है। अरस्तु के अनुसार राज्य सदगुणी जीवन की प्राप्ति का माध्यम एवं समुदायों का समुदाय है। हॉब्स, लॉक, रूसो जैसे संविदावादी राज्य को एक कृत्रिम संस्था या मानव निर्मित संस्था मानते हैं। बर्क के अनुसार राज्य ऐतिहासिक विकास का परिणाम। राज्य की प्रकृति के संबंध में वैज्ञानिक सिद्धांत। वैज्ञानिक सिद्धांत राज्य को एक वैधानिक इकाई मानता है और उसे कानूनी व्यक्तित्व प्रदान करता है। कानून की नज़र में राज्य एक व्यक्ति सदस्य है तथा यह वैधानिक संस्थान है। राज्य कानून का निर्माण एवं उसे लागू करने वाला है। यह दूसरों पर मुकदमा चला सकता है, इस पर अन्य द्वारा मुकदमा चलाया जा सकता है। राज्य कानून की व्यवस्था तथा परिवर्तन की संस्था है। Crabbe, Bentham, Austin, sir Henry Maine जैसे विद्वान इस सिद्धांत के समर्थक थे। राष्ट्र राज्य के अस्तित्व में आने के कारण अब जबकि राज्य का राज्य का रूप पूर्णतः एक संस्था का हो गया है, तो विधि शास्त्रियों ने चर्च आदि अन्य मानव समुदायों की तरह ही राज्य में भी पृथक व्यक्तित्व की सत्ता का प्रतिपादन करना शुरू कर दिया है। इसके समर्थक ग्रीक, टॉट्स्की, वाइल्डवस्की, गियार्क, जिलनेक आदि राजनीतिक शास्त्री हैं। इस सिद्धांत के प्रमुख आलोचकों में मिस फॉलेट, लाफर, डिग्बी आदि हैं। अब दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत देख लेते हैं जो कि मध्यकालीन समय में चलता था। इस सिद्धांत के मूल में मानव की वह धार्मिक व रहस्यवादी प्रकृति थी जिससे उसने संसार की हर घटना में ईश्वर के अभिव्यक्त था। राज्य को भी इसी तरह ईश्वर की सृष्टि माना है। हर जाति के धार्मिक ग्रंथों में इस सिद्धांत का समर्थन किया गया है। यहूदी धर्म ग्रंथ ओल्ड टेस्टामेंट में राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि और ईश्वर के प्रति उत्तरदायी कहा गया है। भारत में भी मनुस्मृति महाभारत में राजा को देवताओं का अंश माना गया है। तो वही है देवी उत्पत्ति का सिद्धांत की कहीं ना कहीं राजा है उस पर देवत्व का अंश है, इसलिए हमें चाहे राजा राजा का बच्चा ही क्यों ना हो या छोटा ही है ना व्यक्ति ही क्यों ना हो, इन द सेंस की छोटा बालक ही क्यों ना राजा हो, लेकिन उसका कभी अपमान नहीं करना चाहिए। अब प्रिंसिपल ऑफ टू सॉर्ट्स, तो इस सिद्धांत में चर्च और राजसत्ता समान रूप से ईश्वर की सृष्टि थे और समान थे। इससे कुछ समय तक शांति और मैत्री रही, परंतु कालांतर में दोनों तलवारें <laughs> दोनों में तलवारें तन गईं। इवन जो चर्च थी और राजसत्ता, अब दोनों को भाई कुछ समय तक तो चलो ठीक है, व्यवस्था अच्छी चली, लेकिन अब इनको लगा, जो राजा था उसको लग रहा था कि अरे यार ये चर्च हमको कंट्रोल कर रहा है, चर्च को लगा राजा हमसे ऊपर जा रहा है, तो दोनों में तलवारें खींच गई। कुछ समय तक तो चलो चीज़ें ठीक चली, लेकिन उसके बाद चीज़ें वर्ष से वर्ष होती गई। एक तलवार राजा के हाथ में थी तो दूसरी तलवार पोप के हाथ में थी। दोनों ने अपनी सर्वोपरिता को सिद्ध करने के लिए इस सिद्धांत का सहारा लिया। सोलहवीं सदी में प्रोटेस्टेंट सुधारकों ने राजा का पक्ष लिया। लूथर, काल्विन और ज्विंगली ने राजा के आज्ञा पालन को धर्म बतलाया। जब राजाओं के नेतृत्व में राष्ट्रीय राज्य स्थापित हो गया, तब राजाओं ने इस सिद्धांत का प्रयोग मध्यम वर्ग की प्रजातांत्रिक मांगों का निषेध करने के लिए किया। सत्रहवीं सदी में स्टुअर्ट शासक जेम्स प्रथम ने अपनी पुस्तक लॉ ऑफ फ्री मोनार्कीन मोना monarchyn law of free monarchyn law of free monarchyn में सिद्धांत का प्रबल समर्थन किया है। फिल्मर ने अपनी पुस्तक पैट्रियार्का में राजा के दैवी अधिकार के समर्थन में लिखा है कि राजतंत्र सर्वोत्तम प्रकार का राजनीतिक संगठन है और राजा का राज्य में वही स्थान है जो कुटुंब में पिता का, राजा ईश्वर का प्रतिबिंब है। विशेषताएं क्या है? राजा मानवीय रचना नहीं, ईश्वरीय रचना है। राजा पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि है और वह केवल ईश्वर के प्रति उत्तरदायी है। जनता का यह कर्तव्य है कि बिना किसी विरोध के राजा की सभी आज्ञाओं का पालन करे। राजा पैतृक होता है जो पिता के समान, है ना, राजा पैतृक होता था, सॉरी राजतंत्र पैतृक होता है जो कि पिता से पुत्र को प्राप्त होता था। नए सिद्धांत की मान्यता इतिहास में, यहूदियों में, ईसाइयों में, यूरोप में, धार्मिक सुधार के काल में, हिंदू धर्म ग्रंथों में बहुत अधिक समय तक रही। और इसको और अच्छे से समझ लेते हैं दो तलवारों के सिद्धांत को। तो यह मध्ययुगीन यूरोपीय चिंतन की प्रमुख अवधारणा थी और पांचवीं सदी के अंत में पोप गिलेसियस प्रथम ने इसका प्रतिपादन किया था। पोप गिलेसियस प्रथम ने इसका प्रतिपादन किया था। यह संत अगस्टाइन के अमर कृति द सिटी ऑफ गॉड में वर्णित दो नगरों का सिद्धांत, सांसारिक नगर एवं आध्यात्मिक नगर के समतुल्य है। दो तलवारों का सिद्धांत तो मानव जीवन दो मानव जीवन के दो भाग हैं। दो तलवारों का सिद्धांत मानव जीवन के दो भागों को मानता है। एक है आध्यात्मिक जीवन, दूसरा है लौकिक जीवन। आध्यात्मिक जीवन या धार्मिक जीवन में चर्च यानी पोप संप्रभु है, जबकि लौकिक मामलों में राजा यानी राज्य संप्रभु है। यहाँ तलवार संप्रभु शक्ति के प्रतीक है। एक तलवार पोप के पास है तो दूसरी राजा के पास है। तो ये याद रखिएगा कि पांचवीं सदी के अंत में पोप ग्लेसियस प्रथम ने इसका प्रतिपादन किया। दो नगरों या दो तलवारों के सिद्धांत को एक्विनास ने नौका के दृष्टांत द्वारा समझाया है। एक्विनास ने राजा की तुलना नौका के मिस्त्री से की है, जो यात्रा के समय नौका को सही हालात में रखता है। चर्च का काम नाविक यानी कर्णधार का है, जिसे नौका को चलाकर मंजिल तक ले जाना है। इस प्रकार मिस्त्री नाविक के नियंत्रणाधीन है, इन द सेंस की मिस्त्री यानी राजा पोप यानी चर्च के अधीन है। ये बातें हैं। भले ही दो तलवारें हैं, लेकिन उसमें भी ज़्यादा वजनी तलवार कौन है? तो पोप की तलवार है। इस प्रकार राज्य चर्च पर उपाश्रित है। हालाँकि दोनों अलग अलग हैं, लेकिन कहीं ना कहीं राज्य चर्च पर उपाश्रित है। अतः दिव्य कानून राज सत्ता को सीमित करता है। दिव्य कानून दिव्य कानून या जो दैवी कानून है, राज सत्ता को सीमित करता है। कुल मिला के इसमें आप चर्च राज संबंध को देख लें देखना। तो चर्च राज संबंध में यही है कि चर्च और राज्य मध्यकालीन समय में एक दूसरे के साथ या एक दूसरे से साठ गांठ करके शासन किया करते थे, है ना। दोनों एक दूसरे को, और जो इवन जो पादरी थे या पोप थे, ये राज्य के स्पोक्स पर्सन की तरह काम किया करते थे। राज्य अपने क्षेत्र में संप्रभु था और पोप भी अपने क्षेत्र में संप्रभु था। ये है दो तलवारों का सिद्धांत। लेकिन over a period of time दोनों के बीच क्लैश हुआ। शुरू में दो चीज़ें ठीक चली, लेकिन over a period of time दोनों में क्लैश हुआ और बहुत सारे थिंकर्स आए आगे चल के, एक्विनास जैसे थिंकर, अगस्टाइन जैसे थिंकर्स, इन्होंने फिर राजा को चर्च के अधीन करने का काम किया, जो आगे चल के मैकियावेली को अच्छा नहीं लगता है और चर्च की जो निकम्मा है ना, निठल्लापन है, निकम्मापन है, जो मैकियावेली उसको पसंद नहीं करता है और वो कहता है कि इसको हटाओ और चर्च और राज्य का जो संबंध है वो बिल्कुल अलग अलग करो, सेकुलर सेकुलरिज्म की बात वो करता है और चर्च को जो स्टेट क्राफ्ट के मैटर है उनसे पूरी तरह से मैकियावेली आगे चल के हॉब्स अलग ही कर देते हैं फिर। तो ये है चर्च राज संबंध, इसमें बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मतलब ऐसा कुछ बहुत बड़ा सिद्धांत नहीं है कि, और क्वेश्चन भी आएगा तो एक आध क्वेश्चन आएगा, इसको याद रखिएगा। पोप ग्लेसियस प्रथम ने इसका प्रतिपादन किया था। और दो स्वार्ट्स का सिद्धांत है, मतलब कि एक तलवार राजा के पास होगी, एक, एक है ना पोप के पास होगी। चर्च राज संबंध तो एक प्रकार से दोनों एक दूसरे को है ना कम्प्लीमेंट किया करते थे, राजा पोप को और पोप राजा को या चर्च को, एक प्रकार से दोनों एक दूसरे है ना दोनों एक दूसरे पर निर्भर थे। और ये कुछ महत्वपूर्ण थिंकर्स हैं, उनकी रचनाएं हैं, वो याद कर लीजिएगा, क्योंकि मध्यकालीन युग है तो उसमें थोड़ा सा चीज़ें आ सकती हैं। और मध्यकालीन जो थिंकिंग है उसको भी देख लीजिएगा। यहाँ पर मध्यकालीन थिंकिंग में जैसे धर्म प्रधान था ना, फिर अंधविश्वास बहुत ज़्यादा, अंधविश्वास बहुत ज़्यादा था, है ना, तो ये सब चीज़ें थी यहाँ पर। और यहाँ पर जो ईसाई धर्म था या धर्म जो चीज़ें थी, इवन जो अरस्तु और प्लेटो के जो विचार हैं उनको भी आगे चल के हम थिंकर्स सिसरो और जो थॉमस एक्विनास है, उन्होंने जो अरस्तु जैसे थिंकर्स हैं उनके विचार को भी ईसाई है ना, ईसाई या बाइबल के हिसाब से बदल दिया था। तो यही बात है। चलिए, होप कि आप इसको अच्छा लगा होगा या समझ में आया होगा। और किसी भी टॉपिक के लिए बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मतलब अब ठीक है, ये टॉपिक थोड़ा सा छूट रहा था, लेकिन इसको मैकियावेली को अगर ज़्यादा समझ में ना आएगा तो जो मैकियावेली पढ़िएगा तो उसमें समझ में आ जाएगा। मैकियावेली एज ए थिंकर, उसमें बहुत अच्छे से इसको समझाया गया है। या जो दो तलवारों का सिद्धांत है, ये मैकियावेली ने ही चीज़ों को अलग किया था, है ना। बेसिकली सेकुलरिज्म का कॉन्सेप्ट है ये कि अब राज्य और चर्च, क्योंकि मिडिवल काल में राजाओं का शासन था या चर्च का बोलबाला था, तो उससे मैकियावेली थोड़ा सा रुष्ट हुआ और आगे चल के उसने हमने देखा है कि मैकियावेली ने फिर हॉब्स ने चर्च और राज्य के संबंधों को पूरी तरह से चेंज ही कर दिया, जो कि पहले एक दूसरे के साथ गांठ में चला करते थे, अब कहीं ना कहीं फिर चेंज हो गए। तो ये बात है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.